आप Exam Tour देख रहे हैं, क्या स्टेट का एग्जाम डेट बढ़ जाएगा या पोस्टपोन्ड हो जाएगा, इसके बारे में आप देख लें। चूंकि मुख्य चुनाव आयुक्त को लेटर गया है तो क्या-क्या हो सकता है इसके बारे में हम बताएंगे। बीपीएससी का एग्जाम होगा क्या होगा सब कुछ जानकारी दिया जाएगा। जितने भी शिक्षक भर्ती के विद्यार्थी हैं उनको भी यह वीडियो देखना चाहिए और स्टेट वाले को भी जरूर इस वीडियो को देखना चाहिए। आइए यहाँ पे आते हैं, स्टेट वाले से रिलेटेड क्या सूचना है। बिहार की शिक्षक पात्रता परीक्षा टलने के लिए चुनाव आयोग को भेजा पत्र। आ, ये लोग पत्र भेजे हैं तो पत्र में क्या-क्या है इसके बारे में समझेंगे। यहाँ पे दिया गया है आ, जागरण ब्यूरो, राज्य जागरण प्रयागराज बिहार, यानी प्रयागराज का ये न्यूज में है। Bihar public service commission BPSC की यानी कि 18 मई से 29 मई के बीच प्रस्तावित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 प्रथम, यानी पेपर वन का जो एग्जाम होने वाला है उससे रिलेटेड को स्थगित कर चुनाव बाद कराने की मांग की गई है। यानी इसको रोक दिया जाए और चुनाव बाद कराया जाए। इसका कारण भी देखिएगा क्या-क्या बताया गया है। चुनाव बाद कराने की बात की गई। मुख्य चुनाव आयुक्त को भेजे गए पत्र में बताया गया है कि इसी अवधि में यानी कि 20 और 25 मई के उत्तर प्रदेश एवं बिहार में लोकसभा की कई सीटों पर चुनाव होना है और परीक्षा में शामिल होने बिहार के साथ साथ यूपी के भी प्रतिभागी हैं, यानी कि जो बिहार के विद्यार्थी हैं उनके साथ साथ यूपी वाले भी विद्यार्थी हैं, इस परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं। प्रतियोगी परीक्षा में आवेदन किए हैं। चुनाव के कारण वाहन की कमी होने से प्रति, प्रतियोगी परीक्षा में जाने आने जाने में परेशानी होगी। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र लिखकर बताया कि 20 और 20 व 25 मई के मतदान होने के कारण उसके ठीक पहले और बाद में बड़ी संख्या में वाहन निर्वाचन कार्य में लगाए जाएंगे। परी, परीक्षार्थी परीक्षा देने जाएंगे तो वह मतदान करने से वंचित हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में परीक्षा में शामिल सम्मिलित होने पर मतदान से उन्हें वंचित होना पड़ेगा। पत्र में मुख्य चुनाव आयुक्त से मांग की गई कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 पेपर वन को स्थगित कर चुनाव बाद कराया जाए। यानी कि देखिए इनके द्वारा जो लेटर लिखा गया है, मुख्य चुनाव आयुक्त को लेटर लिखा गया है और उसमें बताया गया है कि जो आपका 18 से एग्जाम होने वाला है, 18 से 29 मई यानी पेपर वन जो होने वाला है, इससे जस्ट पहले और जस्ट बाद यानी 20 से 25 के बीच में आपका चुनाव है, जो कि बिहार में और यूपी दोनों जगह चुनाव है। चुनाव से 2-3 दिन पहले वाहन का दिक्कत होता है, इसमें कोई गलती नहीं है। चुनाव के बाद भी 2-3 दिन वाहन का समस्या होता है, चूंकि चुनाव कार्य में लग जाते हैं। यदि कोई विद्यार्थी एग्जाम देने आते हैं तो उनको मत देने से वंचित रह जाएंगे या मत नहीं दे पाएंगे। इसको लेकर इन्होंने आशंका जाहिर की है और लेटर दिया है मुख्य चुनाव आयुक्त को। अब वहां से देखिए क्या होता है, कैसे होगा, क्या डेट एग्जाम का आगे बढ़ जाएगा या इसी डेट पर होगा, अब ये चुनाव आयोग के पास है। मुख्य चुनाव आयोग जैसे निर्णय लेंगे उस तरीका से आपका एग्जाम पर प्रभाव पड़ेगा। तो इन सारी छोटी मोटी चीज़ों को जानने के लिए समय से नोटिस आपके पास पहुंचे, हर चीज़ को आपको जानकारी इसको लेकर आप Exam Tour को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Exam Tour चैनल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो जो भी स्टेट के विद्यार्थी हैं उनके लिए हमेशा मैं सबसे पहले सूचना लेकर आता हूं और एकदम 100% सटीक, सही और प्रमाणिक सूचना रहता है, तो इसलिए आप Exam Tour से जुड़ जाएं। किसी भी कॉम्पिटिटिव आप एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको Exam Tour को जरूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। तो यही सूचना था। ये सूचना प्रयागराज से आ रहा है, यूपी के बच्चे। और यहाँ पे देखिएगा, आ, युवा मंच के अध्यक्ष कोई हैं अनिल सिंह के द्वारा ये सब लेटर दिया गया है और चुनाव आयोग इस पर क्या कार्रवाई करती है, क्या आदेश आता है, उसके बाद इस पर आपका कोई एक से दो दिन में, एक से दो दिन में क्या कल या परसों में क्लियर हो जाएगा। चूंकि 18 से एग्जाम स्टार्ट होना ही है, तो क्या होता है, क्या बीच में कोई एग्जाम को रोका जाता है या नहीं रोका जाता है या क्या किया जाता है, ये तो अब आदेश आने के बाद ही होगा। आज या कल में 100% क्लियर हो जाएगा आपका। जो जो एडमिट कार्ड निकाल लिए हैं अध्ययनरत रहें, क्योंकि अभी आयोग के तरफ से कोई नोटिस नहीं है। ये जो है युवा मंच के द्वारा दिया गया है और ये भी बताया गया है कि यहाँ पे देखिएगा परीक्षा 18 मई से 29 मई के बीच है, प्रस्तावित 20 मई और इतना मई को यूपी और बिहार में मतदान है। इस सबको लेकर बताया गया है कि यदि एग्जाम देने जाते हैं तो मतदान छूट जाएगा, यदि मतदान देते हैं तो एग्जाम छूट जाएगा। तो ये चुनाव आयोग के ऊपर है, वो क्या आदेश करते हैं। यदि कोई आदेश नहीं आएगा तो एग्जाम आपका समय से होगा, 18 तारीख से स्टार्ट होगा, फर्स्ट फेज का 29 मई तक समाप्त होगा। फिर।